हलो फ्रेंट्स वे वेलकम सीव इन आर नेक्स्ट वीडियो इस वान रिसर्च में तरड़ोजी पार्ट फॉर इसमें हम टाइपस आफ रिसर्च के बारे भी डिसक्स करेंगे कि रिसर्च के टाइपस कौन-कौन से हैं और वो होते क्या-क्या हैं इसके बारे में हम डिसक्स करेंगे ओके फ्रेंट्स तो टाइपस आफ रिसर्च में हम बात कर लेते हैं बेसिक रिसर्च और अप्लाइड रिसर्च जिसको एक केटेग्री में रखा गया है qualitative research and quantitative research जिसको दूसरी category रखा गया है experimental research & non-experimental research यह तरहर है जिनमें types को रखा गया है और भी इनके types हैं इनके अंदर इसके बारे में भी discuss करेंगे सबसे पहले हम basic research को discuss कर लेते हैं कि basic research होती क्या है तो बेसिक रिसर्च मतलब इसमें हम हाइपोथिसिस और थेओरी के टेस्टिंग करते हैं यह इसमें बेसिक रिसर्च का मतलब है कि हम इसमें हाइपोथेटिकल थौट लगाते हैं कि वह कोई चीज अगर बनी है तो ऐसी बनी है अगर हम इसमें कोई मैथ़ड अपलाई करेंगी तो इसमें क्या मोडिफिकेशन होगा कुछ को हमने है को हमने killing कि मॉडिफाइ करना है तो उस implementation में कौन सा functional group है जिसके reactivities ज्याता है उस functional group को replace करके को और दूसरा functional group उसमें add करतें जिससे हो भो ड्रग मोडिफाय हो जाए अब Must ads. नेगाटिव पॉसकते हैं या तो फरी पॉसितिव में पॉसक्ते मिनद्ट था कर सकते हैं that is the hypothetical thought that can we say it is the basic research then next one is the applied research applied research होगी applied research होगी कि भई applied research का मतलब कि हमने हमको problem solve करनी है और उस problem का result हमको immediately चीए तो उसके लिए हम कुछ तरीके कुछ टेक्निक्स करेंगे जिसके तुरू जैसे के agriculture की field में हमको या pharmaceutical field में जहां पर कि drugs को कि मैनिफिक्चर किया जाता है वहां पर applied research होगी बहुत important role होता है यह आपको immediately apply करना होता है ग्राउंड लेवल पर experimental लेवल पर बात होती है आप यह hypothetical थौट नहीं चलते है तो बहुत बेसिक और applied में difference क्या है बेसिक और applied में difference है बेसिक रिसर्च होती हो प्योर और fundamental रिसर्च होती है अप्लाइड रिसर्च होती है वह central परपस होता है एक problem को solve करने का और वह problem immediately solve की जाती है बेसिक रिसर्च में नए knowledge जो कि theoretical होता है नेचर में उस नए knowledge की discovery होती है applied research में इसमें process या product को improve किया जाता है याने पहले से जो product आपके पास है available उसको उसकी quality में improvement करने के लिए हम applied research को यूज़ करते हैं बेसिक रिसर्च बहुत ज्यादा time ले लेती है result लाने में जबकि applied research में time कम लगता है जाता है हमने आपको बहुत बहुत जल्दी इसमें result हमको दिखाए देना ज़रूरी है तब ही हम applied research का तो काम ही है कि result लाखके बहुत जल्दी आने चीए तो यह difference हुआ basic और applied research में अब आगे चलते हैं that is the second that is called the objectives of the research next आता है descriptive objective of research जिसमें की descriptive correlation explanatory यह types आ जाते हैं descriptive में आपको research में सारा description देना होता है कि method आपको describe करनी है systematic way में या आप कोई community के बार लीविंग community के बारे में बता रहे हैं तो उसको systematic way में आपको बताना होगा यह descriptive research हो जाता है में हम बोल सकते है descriptive research refers to the research that provides an accurate characteristic of a particular species or a particular group that is descriptive next one is the correlation correlation में क्या बताहेंगे हम दो या दो से ज्यादा variables के बीच में relation बताने के लिए हम correlation research का यूद कर सकते हैं next one is the explanatory research research इसमें आपको आपको clarify करना पड़ता है कि why there is a relationship between two people or two things इसको आपको explain करना होता है इसलिए इसको गाया जाता है explanatory research next आता है in inquiry mode in inquiry mode में दो चीरे आते structural approach और unstructural structural approach को हम हमने जो सेकेंड वाला लिखा हुआ है हमारा क्या है वो quantitative structural approach को हम बह सकते है quantitative research और unstructural approach को हम बह सकते है qualitative research तो यह होता क्या structural approach क्या होता है या qualitative research क्या होता है structural approach जो की quantitative research भी होता है यह mainly numerical measurable data के बारे में हमको बताता है और यह traditional approach है इसमें irrational hypothesis और large samples इनके बारे में हम यह जो quantity से related चीज़े होती है उसके बारे में हम यहां पे study करते हैं qualitative research में हम generally non numerical data के बारे में study करते हैं generally जैसे anthropological और sociological research होती है वो इसके अंदर आती है generally हम इसमें observation देखते हैं या किसी situation का depth description हमको देना हो तो हम उसको qualitative research में use करते हैं so these are the types of research which you can use and I think this video is helpful for you and if you like my video please share it share it and subscribe my channel thank you very much for you झाल झाल